क्या आप भी उन लोगों में से हो जिनको मेकअप करना तो बहुत पसंद है, बट हाँ आई लेसेस लगाते वक्त उनकी नानी याद आ जाती है। तो हाय गाइस, तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ how to apply eyelashes. तो पूरी वीडियो देखिएगा, वीडियो पसंद आएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो पूरे प्रेशर के साथ मैं यहाँ पे खींच रही हूँ, आप देख पा रहे हैं बड़ी मुश्किल से जाके निकला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं मैंने इस आई लैशेज़ को कैसे लगाया हुआ है। मेरे पास जो यहाँ पे fake eyelashes है ये है स्विस ब्यूटी का थ्री डी स्टूडियो इफेक्ट। ये आई लेसेस है और बहुत ज़्यादा नेचुरल दिखाती है आपकी आइज़ को, ये नहीं कि बहुत हैवी हैवी सी, और बहुत अच्छे से अप्लाई हो जाती है। इसका जो क्वालिटी है ना बहुत बढ़िया वाली क्वालिटी है, बहुत अच्छे से ये लग जाती है। तो इसका जो इफ़ेक्ट आता है बिल्कुल नेचुरल इफ़ेक्ट आता है। तो चलिए अप्लाई करते हैं। तो निकालना कैसे है, हमें बीच से पकड़ के निकालना है, किनारे पे पकड़ के बिल्कुल नहीं निकालना है। और उसके बाद अपने आइज़ पे लगा के इस तरह से चेक करना है, बड़ी तो नहीं है, बड़ी रहेगी तो आपको कट करना है। दोनों कॉर्नर से थोड़ा थोड़ा कट लगा देना है। और इससे पहले मैंने इसको एक बार अप्लाई किया हुआ था, तो यहाँ पे मेरे आइज़ के अकॉर्डिंग बिल्कुल परफेक्ट आ रही है ये। बाद अब हम करेंगे ग्लू अप्लाई। आप किसी भी ब्रांड का ग्लू ले सकते हैं और ये जो मैं अप्लाई कर रही हूँ ये आई का ही ग्लू है, ये एट्टी रुपीज़ के आसपास आपको मिल जाएंगी। तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको यहीं से गलतियाँ लोग करते हैं कि बहुत अच्छे से जो है ग्लू अप्लाई नहीं करते हैं। ग्लू को इस तरह से अप्लाई करना है, बीच में अगर कम लग लग जाएगा तो चलेगा, लेकिन दोनों साइड्स में बहुत अच्छे से ग्लू लगना चाहिए, क्योंकि हमारी जो ये लेसेस निकलती है ना तो ये किनारे से ही निकलती हैं। सो इस तरह से मैंने अप्लाई कर लिया और बहुत अच्छे से इसको सेमी ड्राई होना होना है, मतलब eighty five percent, eighty eighty percent तक बहुत अच्छे से ये सूख जाए ग्लू, तब जाके हमें अप्लाई करना है। डायरेक्टली नहीं अप्लाई करना है, वो बिल्कुल भी नहीं लगेगी और आपका आई मेकअप बिल्कुल भी ख़राब हो जाएगा। तो आपको इतना ध्यान देना है कि एटी परसेंट जब आपका सूख जाए ग्लू तब जाके आप, आप अपने आँखों पे अप्लाई करेंगे इस तरह से। तो आप देख पा रहे हो कितनी ईजिली से अप्लाई हो गया, ये लग गया है। तो अभी क्या करना है, दोनों कॉर्नर पे इस तरह से आपको बहुत अच्छे से दबा दबा के इसको चिपका देना है। कॉर्नर से ही हमारी जो आई लेसेस होती है ना वो निकलना स्टार्ट होती हैं। तो आप ग्लू बहुत अच्छे से किनारे पे लगाएंगे, दोनों साइड में ग्लू बहुत अच्छे से लगाएंगे और दोनों कॉर्नर पे बहुत अच्छे से दबा के जब लगाएंगे तो बहुत अच्छे से लग जाएगी। तो यहाँ पे बहुत अच्छे से लग गई है। और उसके बाद क्या करना है, जो हमारी fake eyelashes होती हैं और रियल होती है ना वो अलग-अलग दिखने लग जाती हैं। तो हमें क्या करना है, इस तरह से मस्कारा अप्लाई कर लेना है। मस्कारा अप्लाई करने के बाद ना बिल्कुल एक जैसी दिखने लग जाएंगी, ऐसा नहीं लगेगा कि हमने कुछ फेक अप्लाई किया है, fake eyelashes हमारी अलग से नहीं दिखेंगी। तो इस चीज़ का ध्यान देना है। इस तरह से मस्कारा हम अप्लाई कर लेंगे ना तो बिल्कुल एक जैसा लगने लग जाएगा।
तो आप देख पा रहे होंगे बहुत कितना फ़र्क दिख रहा है दोनों आइज़ में ना, कितना डिफरेंस लग रहा है लगाने के बाद तो माय गॉड बहुत अच्छी वाली फीलिंग आती है। तो इस तरह से आप देख पा रहे होंगे कितना प्यारा लुक लग रहा है। इस तरह से आप भी अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत अच्छे से लग गया है। अब इसे कुछ टाइम बाद रखने के बाद मैं आपको इसको छुटा के दिखाऊंगी कि कितने अच्छे से ये लग गया है। आप देख पा रहे होंगे लुक कितना प्यारा आ रहा है इसका। तो चलिए इसको निकाल के देखते हैं। तो यहाँ पे मैं पूरे प्रेशर के साथ खींच रही हूँ, आप देख पा रहे होंगे बहुत अच्छे से ये लग चुकी है। मैं बहुत ज़्यादा प्रेशर के साथ खींच रही हूँ तब जाके ये निकली है। तो इस तरह से आप भी अप्लाई कर सकते हैं। निकालने के बाद जो इस पर ग्लू लगा है ना, इस तरह से आपको हटा देना है और इसको रख देना। आप इसे एक से दो बार और भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब दो से तीन बार आप इसको यूज़ कर सकते हैं। एक बार तो मैंने यूज़ कर लिया है, ये दूसरी बार आपको दिखा रही हूँ लगा के। तो इसका ग्लू इस तरह से छुटा के फिर वहीं पे जहाँ से हमने लिया है वहीं पे ही लगा देंगे। एक से दो बार तीन बार आप इसको यूज़ कर सकते हैं, इस तरह से रीयूज़ कर सकते हैं। गाइज़ वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा कैसा लगा वीडियो, लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप चिपका के रख सकते हैं, एक से दो बार आप इसको रीयूज़ कर सकते हैं। तो ये रहा आज का वीडियो, I hope आप लोग को पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।